परिजय चात्रो, मैं आपको आज तरी विमिये जयामिती पढ़ाने जा रहा हूँ, क्या पहले किसी ने इसके बारे में सुना है? हाँ सेर, मैंने 3D चश्मे के बारे में सुना है, जिसे हम 3D मुवीज देखते समय पहनते हैं. हाँ हाँ हाँ, वास्तवीक दुनिया में वस्तुएं 3 विमाओं में पाई जाती हैं. उधारन के लिए एक खनाब या एक बॉक्स की व्याख्या पूरी तरह से 3 मानदंडों द्वारा की जाती हैं. ये मानदंड हैं लंबाई, चोड़ाई और उंचाई. इसके संगत कार्थिये तल में प्रतेक बिंदू पर 3 निर्देशांक X, Y और Z होते हैं. इस आकरिती को ध्यान पूर्वक देखें. स्क्रीन की लंबाई के अनुदेश X अक्ष, स्क्रीन की उंचाई के अनुदेश Y अक्ष और कम्प्यूटर स्क्रीन से बाहर आती हुई Z अक्ष होगी. इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे. निर्देशांक अक्षों और निर्देशांक समतलों को परिभाशित करना. आकाश में एक बिंदु के निर्देशांकों का वर्ण करना. दो बिंदुओं के बीच की दूरी ग्यात करना. विभाजन सूत्र की व्याख्या करना. निर्देशांग अक्ष और निर्देशांग सम्तल आये एक ऐसे कमरे में बाउंसिंग पॉल का एक उधारन लें जिसमें कमरे का एक कोना मूल बिंदू है हम कमरे के कोने को संदर्व के मूल बिंदू और उसके सापेक्ष बिंदू परिवर्दन के निर्देशांगों के रूप में ले सकते हैं इस प्रकार मूल बिंदू को यादरिच्या कमरे के किसी भी बिंदू पर लिया जा सकता है आये आकाश में एक यादरिच्शिक बिंदू O से शुरू करें और O से तीन परस्पर लंब रेखाएं X-OX, Y-OY और Z-OZ खीचें बिंदू O निर्देशांग प्रणाली का मूल बिंदू कहलाता है और रेखाएं X-OX, Y-OY और Z-OZ क्रमशा X-OX, Y-OX और Z-OX कहलाते हैं समतल जो X-OX और Y-OX द्वारा निर्धारित किये जाते हैं X-Y समतल कहलाते हैं और इसी प्रकार Y-Z समतल और Z-X समतल भी निर्धारित किये जा सकते हैं ये तीन समतल निर्देशांग समतल कहलाते हैं तीन निर्देशांग समतल पूरे आकाश को आठ भागों में विभाजित करते हैं, जिन्हें अज्टांश कहते हैं. आकाश में एक बिंदू के निर्देशांग मालें की आकाश में कोई बिंदू P है और P से X, Y समतल पर एक लंब P L खींचें, जो इस समतल को L पर मिलता है. L से O Y के समानतर एक रेखा L A खींचें, जो O X को A पर काटती है. यदि हम लिखें O Z बराबर X, A L बराबर Y और L B बराबर Z, तो X Y Z बिंदू P के निर्देशांग हैं. पुना यदि हम P से O पर एक दूसरे से मिलने वाले इसके किनारों O A, O B और O C से एक आयता कार समानतर शट फलक पूरा करें और O B इसका मुख्य विकन हो, तो लंबाईया O A, O B, O C अर्थात X Y Z बिंदू P के निर्देशांग कहलाते हैं. किसी बिंदू के निर्देशांग X Y और Z करमशा तीन आयता कार निर्देशांग समतलों Y Z Z X और X Y से P की लंबवद दूरियां हैं. इस प्रकार आकाश में एक बिंदू P दिया है, इसके संगत एक त्रिक X Y Z आकाश में बिंदू के निर्देशांग कहलाते हैं. इसके विपरेत कोई त्रिक X Y Z दिया है, आकाश में बिंदू P के संगत जिसके निर्देशांग X Y Z हैं. उधारण उस अश्टांश का नाम बताएं जिसमें दिये गए बिंदू इस्थित हैं. 2, 6, 8, माइनस 1, 2, 3 हल चुकि संगत निर्देशांग तनात्मक हैं. इसलिए 2, 6, 8, O, X, Y, Z, अश्टांश में इस्थित हैं. चुकि X रनात्मक हैं और Y वजट तनात्मक हैं. इसलिए माइनस 1, 2, 3 O, X, डश, Y, Z, अश्टांश में इस्थित हैं. दो बिंदूं के बीच की दूरी हम दो और तीन विमिय आकाश में दो बिंदूं के बीच की दूरी ग्यात करने हैं तू सुद्र की व्यूत पत्ती करने के लिए पाइथा गोरस प्रमय का प्रयोग करते हैं. मालने P बराबर X1, Y1 और Q बराबर X2, Y2 कार्थिय तल में दो बिंदू हैं. जैसा की आगरिती में प्रदैशित है. तब पाइथा गोरस प्रमय से हम प्राप्त करते हैं की P और Q के बीच की दूरी है P Q बराबर X2 माइनस X1 वर्ग प्लस Y2 माइनस Y1 वर्ग का वर्ग मूल. इसी प्रकार सिद्ध किया जा सकता है कि यदि P बराबर X1, Y1, Z1 और Q बराबर X2, Y2, Z2 त्री विम्य आकाश में दो बिंदू हों तो P और Q के बीच की दूरी P Q बराबर X2 माइनस X1 वर्ग प्लस Y2 माइनस Y1 वर्ग प्लस Z2 माइनस Z1 वर्ग का वर्ग मूल. उधारन एक बिंदूओं 2, 5, माइनस 4 और 8, 2, माइनस 6 के बीच की दूरी ग्याद करें हल माल लें P 2, 5, माइनस 4 और Q 8, 2, माइनस 6 दो दिये गए बिंदू है इसलिए P Q बराबर 8, माइनस 2 वर्ग प्लस 2, माइनस 5 वर्ग प्लस माइनस 6 प्लस 4 वर्ग का वर्ग मूल बराबर 36 प्लस 9 प्लस 4 का वर्ग मूल बराबर 49 का वर्ग मूल बराबर 7 उधारण दुईतिये माइनस एक को क्रमशाह P, Q और R से निरूपित किया जाता है बिंदू समरेखिये होते हैं यदि वे एक ही रेखा पर इस्थित हों P, Q पराबर एक प्लस दो वर्ग प्लस दो माइनस तीन वर्ग प्लस तीन माइनस पांच वर्ग का वर्गमूल P, Q की गणना करने पर हमें प्राप्त होता है चौदा का वर्गमूल P, R बराबर साथ प्लस दो वर्ग प्लस शून्ने माइनस तीन वर्ग प्लस माइनस एक माइनस पांच वर्ग का वर्गमूल P, R की गणना करने पर हम प्राप्त करते हैं तीन गुणा चौदा का वर्गमूल Q, R पराबर साथ माइनस एक वर्ग प्लस शून्ने माइनस दो वर्ग प्लस माइनस एक माइनस तीन वर्ग का वर्गमूल Q, R की गणना करने पर हमें प्राप्त होता है दो गुणा चौदा का वर्गमूल यहाँ PQ प्लस QR बराबर 14 का वर्गमोल प्लस 2 गुणा 14 का वर्गमोल बराबर 3 गुणा 14 का वर्गमोल बराबर PR अता पिंदू माइनस 2, 3, 5, 1, 2, 3 और 7 शून्य माइनस 1 समरेखे हैं विभाजन सूत्र मानले की बिंदू R, X, Y, Z, PQ को आंतरिक रूप से L अनुपात M के अनुपात में विभाजित करता है मानले की P के निर्देशांग X1, Y1, Z1 और Q के निर्देशांग X2, Y2, Z2 है बिंदू P, R और Q से X, Y समतल पर लंब P, L, R, N और Q, M कीजें O, X पर लंब L, A, N, C और M भी कीजें अब A, C बराबर O, C, माइनस O, A, बराबर X, माइनस X, एक और B, C बराबर O, B, माइनस O, C, बराबर X2, माइनस X साथी हमारे पास है A, C, बराबर O, B, C, बराबर O, N, M, बराबर O, R, Q, बराबर O, M इसलिए X माइनस X1 बटे X2 माइनस X बराबर L बटे M हल करने पर हमें प्राब्त होता है X बराबर LX2 प्लस MX1 बटे L प्लस M इसी प्रकार यदि हम क्रमशा O, Y और O, Z पर लंब खीचें तो हमें प्राब्त होता है Y पराबर LY2 प्लस MY1 बटे L प्लस M और Z पराबर LZ2 प्लस MZ1 बटे L प्लस M इसलिए R एक बिंदू है LX2 प्लस MX1 बटे L प्लस M LY2 प्लस MY1 बटे L प्लस M LZ2 प्लस MZ1 बटे L प्लस M यदि λैम्डा बराबर L प्लस M तो बिंदू R के निर्देशांक जो PQ को लैम्डा अनुपात 1 के अनुपात में विभाजित करते हैं LAM D X2 प्लस X1 बटे L L L Y2 प्लस Y1 बटे L L L L Z2 प्लस Z1 बटे L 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 ये रेखा PQ के एक बिंदू के संगत और रेखा PQ पर प्रतीक बिंदू R के संगत लेमडा का कुछ मान होता है। PQ को बाहता लेमडा अनुपात एक के अनुपात में विभाजित करता है। L Y 2 माइनस M Y 1 बटे L माइनस M L Z 2 माइनस M Z 1 बटे L माइनस M उप प्रमे दो P Q के मत्भिंदू के निर्देशांक है X 1 प्लस X 2 बटे 2 Y 1 प्लस Y 2 बटे 2 Z 1 प्लस Z 2 बटे 2 विभाजन सूत्र का उधारण 1 उस बिंदू के निर्देशांक ग्याद करें जो बिंदू 2, माइनस 4, 3 और माइनस 4, 5, माइनस 6 को मिलाने वाले रेखा खंड को आंतरिक रूप से दो अनुपात एक के अनुपात में विभाजित करता है हल माल लें A, 2, माइनस 4, 3 B, माइनस 4, 5, माइनस 6 दो पिंदू है माल लें P, X, Y, Z A, B को दो अनुपात एक के अनुपात में विभाजित करता है इसलिए X बराबर 2 गुणा माइनस 4 प्लस 1 गुणा 2 बटे 2 प्लस 1 बराबर माइनस 2 वाही बराबर 2 गुणा 5 प्लास एक गुणा माइनस चार बटे दो प्लास एक बराबर दो और जेट बराबर दो गुणा माइनस चे प्लास एक गुणा तीन बटे दो प्लास एक बराबर माइनस तीन इस प्रकार पी के निर्टेशांग हैं माइनस दो दो माइनस तीन विभाजन सूत्र का उधारण दो, दिया है कि P 32-4, Q 54-6 और R 98-10 सन रेखे हैं, वो अनुपाद क्याद करें जिसमें Q PR को विभाजित करता है, हल, माल्ले की बिंदू Q 54-6 बिंदू P 32-4 और R 98-10 को मिलाने वाले रेकाखंड को के अनुपाद एक में विभाजित करता है, इसलिए विभाजन सूत्र का प्रयोग करने पर हमें प्राप्त होता है, 5 4-6 बराबर K गुणा 9 प्लस 3 बटे K प्लस 1, के गुणा 8 प्लस 2 बटे K प्लस 1, के गुणा माइनस 10 माइनस 4 बटे K प्लस 1, के के लिए हल करने पर हम प्राप्त करते हैं, के बराबर 1 बटे 2, इस प्रकार बिंदू Q PR को एक अनुपाद 2 में विभाजित करता है, क्या आप चानते हैं, 1715 इसा पश्चाथ जे बर्नौली ने लेबनिट्स को लिखे गए अपने एक पत्र में तीन निर्देशांग सम्दलों का उल्ले किया था, जिने हम आज प्रयोग करते हैं, सन 1748 इसा पश्चाथ में, एल यूलर ने अपनी इंट्रोडक्शन ट्यूजोमेट्री के दूसरे खंड की परिशिस्ट के अध्याई 5 में, तिरी विमिये जयमिती का क्रमबध तरीके से वड़न किया है, 19 सदी के मध्ध से पहले ही जयमिती का विस्तार तिरी विमाओं से आगे हो गया था, जिसका भली भाती परिचित अनुप्रयोग आइंस्टीन के सापेक्शिक्ता सिध्धान्त के आकाश, समय, सांतत्यक में है। आली के निर्देशांग, अक्ष तीन परस पर लंबवद रेखाएं होती हैं। अक्ष, X, Y और Z अक्ष कहलाते हैं। तीन सम्तलों को अक्षों के युकमद्वारा निर्धारित किया जाता है, जो निर्देशांग सम्तल होते हैं, जिनहें X, Y, Y, Z और ZX सम्तल कहते हैं। तीन निर्देशांग सम्तल आकाश को आठ भागों में विभाजित करते हैं, जो अश्टांश कहलाते हैं। त्री विम्य जयामिती में एक बिंदू P के निर्देशांग सदेव त्रिक के रूप में लिखे जाते हैं। जैसे X, Y, Z यहां X, Y और Z सम्तलों Y, Z, ZX और X, Y से दूरियां हैं। X अक्ष पर कोई बिंदू X, 00, 00 के रूप का होता है। Z के रूप का होता है। दो बिंदू P, X1, Y1, Z1 और Q, X2, Y2, Z2 के बीच की दूरी को इस प्रकार व्यक्त करते हैं। बिंदू R के निर्देशांक जो दो बिंदू P, X1, Y1, Z1 और Q, X2, Y2, Z2 को मिलाने वाले रेका खंड को आंतरिक रूप से और बाहिता M, N के अनुपात में विभाजित करता है। बिंदू P, X1, Y1, Z1 और Q, X2, Y2, Z2 के मद्दे बिंदू को मिलाने वाले रेका खंडों के निर्देशांक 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 है।